नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब के एजुकेशनल चैनल Art-gyan-kala में। दोस्तों, इस वीडियो में मैं पीजीटी 2016 का जो अभी हाल ही में एग्ज़ाम हुआ है दो तारीख को सन 2019 में, दो तारीख को फरवरी में, उसका आंसर की लेके आया हूँ। तो दोस्तों, मुझे आंसर की ले आने में बहुत देर हो गई, इसलिए देर हो गई क्योंकि घर पे शादी थी और उस फंक्शन में बहुत सारा टाइम चला गया और मैनेजमेंट भी करना था, तो इसलिए नहीं दे पाया। जो भी नहीं तो तुरंत जो भी हो सकता था क्वेश्चन मैं तुरंत आपको सही करा देता, जो भी मेरे हिसाब से सही होता। तो आइए आज देखते हैं। तो आप सभी अपना पेपर लेके बैठ जाइए और देखिए। पहला क्वेश्चन है, बंगाल स्कूल के मार्गदर्शक थे, तो अवनींद्रनाथ टैगोर, इसमें एक का ए सही है। दूसरा है, मार्ग पत्रिका का संपादक कौन था, तो मुल्कराज आनंद, ठीक है, बी सी सही है दूसरे का। वर्जिन ऑफ रॉक्स, जिसे मैडोना ऑफ द रॉक्स भी कहा जाता है, जो पुनर्जागरण कला की अवधि में चौदह सौ तिरासी के समय की है, कलाकार की पहचान करें, तो इसमें बी ऑप्शन सही है, लियोनार्डो दा विंची, ठीक है। चौथा चौथा क्वेश्चन है, भारतीय मूर्तिकला नागरिक प्रचारिणी सभा काशी के लेखक कौन है, तो इसमें राय कृष्णदास डी ऑप्शन सही है। और नेक्स्ट देखें, पांचवा क्वेश्चन है, 1940 और 1950 के दशक के अमेरिकी अमूर्त अभिव्यंजनावाद के सबसे महत्वपूर्ण कलाकार हैं जैक्सन पोलाक, तो इसका ए ऑप्शन सही है पांचवा का। छठवां क्वेश्चन देखें, माइकल एंजेलो का जन्म कहाँ हुआ था, तो इटली में हुआ था। सातवां क्वेश्चन है, ब्लू राइडर समूह के किस अग्रणी सदस्य ने lady in a Greek green jacket को चित्रित किया था, तो सातवां का बी ऑप्शन सही है, अगस्त मैके। आठवां क्वेश्चन है, 1905 में अर्नस्ट लुडविग किर्चेर के नेतृत्व में चार जर्मनी कलाकारों के एक समूह ने ड्रेसेन, ड्रेसडेन शहर में रिक्त स्थान है, उसके आगे लिखा है का गठन किया गया, तो डाई ब्रूक का गठन किया गया, अर्थात आठ का ए सही है। नौवां क्वेश्चन देखिए, तो चौदह सौ पंचानवे में आगे डैश है, खाली स्थान है, फिर उसके बाद लिखा है ने शुरू किया द लास्ट सपर, जो कला के इतिहास में सबसे प्रभावशाली कार्यों में से एक बन गया, तो ये लियोनार्डो दा विंची है, डी ऑप्शन सही है नौवां का। दसवां देखिए, तो उस कलाकार का नाम दें जिसे वैचारिक कला के तथाकथित पिता के रूप में जाना जाता था, जाना जाता है, तो मार्सेल घुंसा है, दसवां का ए ऑप्शन सही है। ग्यारहवां है, राजा रवि वर्मा के बारे में गलत कथन चुनिए, तो ये जो है इसमें पहला ऑप्शन दिया है उन्होंने मराठी कलाकारों को अपने आदर्श के रूप में प्रस्तुत किया, सही है। बी ऑप्शन है वह बॉम्बे प्रगतिशील समूह ग्रुप के सदस्य थे, तो ये ऑप्शन सही नहीं है, इसलिए बी ऑप्शन इसमें सही होगा, क्योंकि गलत कथन चुनना है तो ये गलत है, बी ऑप्शन गलत है, तो इसलिए ग्यारह का बी सही है, ठीक है, और सी डी दोनों सही है। और बारह का अर्थात इसमें बी सही है और ये सभी लागू होता है, ए सी डी सभी लागू होता है इनके ऊपर और बी लागू नहीं होता है, ठीक है। तो आइए देखते हैं बारहवां क्वेश्चन है, जाने माने कलाकार सल्वाडोर डाली किस कला आंदोलन से संबंधित थे? तो वो अति यथार्थवादी से संबंधित थे सल्वाडोर डाली, अर्थात डी सही है। और तेरह ऑप्शन क्वेश्चन तेरह देखें तो एक्शन पेंटिंग शीर्षक का प्रयोग पहली बार उन्नीस सौ बावन में अमेरिकी आलोचक द्वारा किया गया था, उस कला आलोचक का नाम लिखिए। तो हैरोड्स हैरोड्स रोसेनबर्ग हैं, अर्थात तेरह का ए सही है। चौदह क्वेश्चन देखिए, उस कलाकार का नाम बताइए जिसने पश्चिमी कला के इतिहास में रोम के सिस्टीन चैपल की छत और उसकी वेदों वेदी की दीवार पर दी लास्ट जजमेंट नामक दो सबसे महत्व प्रभावशाली कार्यों को किया था, तो वो माइकल एंजेलो हैं, अर्थात चौदह का डी सही है। पंद्रह देखें तो रिक्त स्थान है, उसके बाद लिखा है को बहुत से लोग अति यथार्थवादी चित्रकारों में से एक मानते हैं जो एक स्पेनिश था, तो सल्वाडोर डाली, ठीक है, पंद्रह का डी। और सोलह में देखें तो एलोरा की गुफा किस काल से संबंधित है, तो राष्ट्रकूट काल से संबंधित है, सोलह का ए। सत्रह क्वेश्चन देखिए, रिक्त स्थान है, उसके आगे लिखा है रूस की चरम सादगी और अभिव्यक्तिपूर्ण सामग्री में जानबूझकर की गई भावात्मक कमी की विशेषता है, तो ये क्यूबिज्म है, अर्थात सत्रह का सी सही है। अट्ठारह में देखिए तो एक काले और सफ़ेद रंग की चित्र को कहा जा सकता है, तो ये एक रंग होगा इसमें, और आप इसमें छपाई कर दिए थे तो ये एक रंग इसमें सी ऑप्शन सही है, ठीक है। और जो भी होगा आप, आप कमेंट बॉक्स में देख सकते हैं, मेरे हिसाब से सी ऑप्शन सही है। उन्नीसवां क्वेश्चन देखिए, प्रयाग शुक्ल किस पत्रिका के संपादक थे, तो रंग प्रसंग पत्रिका के प्रयाग शुक्ल संपादक हैं। और बीसवां क्वेश्चन देखिए, सौंदर्य प्रकृति और सौंदर्य की प्रशंसा से संबंधित सिद्धांतों का एक समूह कहा जाता है, तो एक समूह के बाद रिक्त स्थान है, उसमें सौंदर्य शास्त्र डी ऑप्शन सही होगा, बीस का डी सही है। इक्कीस क्वेश्चन देखिए तो जर्मन अभिव्यंजनावादी स्कूल की जड़ें रिक्त स्थान है और लिखा है और फिर रिक्त स्थान है कि कृतियों से रखी गई जिन्होंने अठारह सौ पचासी से 1900 की अवधि में एक बेहद व्यक्तिगत चित्रकला शैली की विकास की, तो इसमें भरा जाएगा विंसेंट वान गाग और एडवर्ड मंच, ये दो ऑप्शन सी सही है इक्कीस का। बाईस क्वेश्चन देखिए, सबसे महत्वपूर्ण अति यथार्थवादी में से एक का उपनाम अति यथार्थवाद का पोप है, जो कि आंदोलन के संस्थापक और मुख्य सिद्धांतवादी।
थे, उनके नाम को बताइए। तो इसका पूछने का मतलब है अतियथार्थवादी कलाकार में अतियथार्थवाद का पोप किसे कहा गया है? ठीक है, तो आंद्रे बेटन, अर्थात 22 का डी ऑप्शन सही है। तेईस क्वेश्चन देखिए, तो सांची स्तूप पर किस लिपि में संदेश खुदा हुआ है? तो ब्राह्मी लिपि में संगीत संदेश खुदा हुआ है, तो तेईस का ए ऑप्शन सही होगा। मशहूर चित्रकला शकुंतला के बारे में सही जवाब चयन कीजिए। तो शकुंतला जो चित्रकला है, अर्थात जो पेंटिंग बनी है शकुंतला राजा रवि वर्मा के बारे में, उनके बारे में बता रहा है कि कौन सा ऑप्शन सही है, कौन सा सही है। तो उस पेंटिंग को ध्यान करेंगे और उसमें देखेंगे तो पीछे की ओर मुड़कर कांटा हटाने का प्रयास बहाना करती हुई महिला, यही ऑप्शन सही है उस पेंटिंग में। उसमें पेंटिंग में एक महिला और एक हंस, तो इसमें तीन महिला हैं और हंस नहीं है, तो ये गलत है। एक दीपक के साथ महिला, दीपक भी नहीं है, एक महिला नहीं है, तो ये भी गलत है। हाथ में बीड़ा लिए हुए महिला, ये भी नहीं, तो इसमें तीन महिलाएं हैं और ये शकुंतला जो है पीछे मुड़कर कांटा निकाल रही है, आप ऐसा कांटा निकालने का बहाना कर रही है। तो चौबीस का ए ऑप्शन सही होगा। पच्चीस क्वेश्चन देखें, सल्वाडोर डाली का जन्म किस देश में हुआ था? तो स्पेन में हुआ था, डी ऑप्शन सही है। छब्बीस क्वेश्चन, सबसे महत्वपूर्ण न्यूनतमवादी कलाकार में से एक है तो कार्ल आंद्रे हैं, अर्थात छब्बीस का ए सही है। सत्ताईस क्वेश्चन देखिए, श्री शुक्ल के लेखक हैं तो किस किसके लेखक हैं? राग दरबारी के लेखक हैं, अर्थात सत्ताईस का बी ऑप्शन सही है। और 28 क्वेश्चन देखिए तो अकबरनामा अकबर का अधिकृत जीवन परिचय है जिसे चित्रित किया है तो बसावन ने चित्रित किया है, तो 28 का बी ऑप्शन सही है। उनतीस में देखिए, अति यथार्थवादी कला आंदोलन फ्रांसीसी कवि, उसके बाद रिक्त स्थान है लिखा है, उसके बाद द्वारा शुरू किया गया था, जिन्होंने 1924 में अति यथार्थवादी घोषणा पत्र लिखा था। तो इसमें ए ऑप्शन सही है, आंद्रे ब्रेटन ने लिखा था, ठीक है। और तीस क्वेश्चन देखिए, बृहद कला कोश के लेखक कौन है? तो विनोद भारद्वाज बृहद कला के लेखक हैं। इकतीस क्वेश्चन देखिए, एक ऐसे कलाकार का नाम बताइए जो बीसवीं शताब्दी की शुरुआत में अवांत गार्डे कला में सबसे महत्वपूर्ण अति यथार्थवादी और एक केंद्रीय व्यक्ति थे, तो सल्वाडोर डाली हैं। तो इकतीस का सी ऑप्शन सही है। बत्तीस क्वेश्चन देखिए, माइकल एंजेलो का जन्म छः मार्च कैपेरेस में हुआ था, तो सन पूछा है तो 1475 इस ऑप्शन में से देखेंगे तो उसमें 1475 ही ऑप्शन सही है, ठीक है। और तैंतीस क्वेश्चन है, जानबूझकर अमूर्त कला को खारिज करके उसके अलावा प्राकृतिक रूप से सामान्य विषयों को सीधे दर्शाने के लिए इसके के लिए के बाद रिक्त स्थान है द्वारा चुना गया, तो इसमें संकल्पनात्मक कलाकार द्वारा चुना गया, अर्थात तेईस का तैंतीस का डी ऑप्शन सही है। और चौंतीस का देखिए तो रायकृष्ण दास संबंधित थे, तो कला और इतिहास से संबंधित थे रायकृष्ण दास, जिन्होंने कला भारत कला भवन वाराणसी।
इन्हीं के द्वारा स्थापित है। तो पैंतीस देखिए, चित्र के सबसे महत्वपूर्ण घटक हैं अच्छा रेखांकन, यही डी ऑप्शन सही होगा, ठीक है, पैंतीस का। और छत्तीस क्वेश्चन देखें तो समकालीन यथार्थवादी की पहचान एक लाक्षणिक गुरु के रूप में है, जिसका शक्तिशाली अध्ययन मानव शरीर हेतु किरकिराहट और प्यार दोनों को प्रकट करता है। तो लुसियान फ्रायड 1922 से 2001 ग्यारह, ये डी ऑप्शन सही है छत्तीस का। सैंतीस क्वेश्चन देखिए, रस सिद्धांत को विकसित करने का श्रेय आगे डैश है, मतलब रिक्त स्थान है और दिया है संत विद्वान को दिया जाता है जो पहली शताब्दी ईसा पूर्व और तीसरी शताब्दी के बीच अस्तित्व में थे, तो भरत मुनि को दिया जाता है। भरत मुनि संत विद्वान को दिया जाता है जो पहली शताब्दी और तीसरी शताब्दी के बीच के अस्तित्व में थे। रस सिद्धांत के विकसित करने वाले यही भरत मुनि है, ठीक है। सैंतीस का ये ऑप्शन सही है। अड़तीस का देखिए तो सल्वाडोर डाली की उल्लेखनीय कार्य परसिस्टेंट ऑफ मेमोरी का माध्यम क्या है, तो तैल चित्र है, ठीक है, डी ऑप्शन सही है। उनतालीस का देखिए उत्तम पचहरनी क्या है, तो ये ललित कला अकादमी के अध्यक्ष हैं, ए ऑप्शन सही है। चालीस क्वेश्चन देखिए रिक्त स्थान है, उसके बाद लिखा है पंद्रह सौ एक और पंद्रह सौ चार के बीच संगमरमर से इटली के कलाकार माइकल एंजेलो द्वारा बनाई गई मूर्तिकरण मूर्तिकरण लिखा है, पुनर्जागरण मूर्तिकला की एक उत्कृष्ट कृति है, तो वो डेविड है, अर्थात चालीस का डी ऑप्शन सही है। इकतालीस क्वेश्चन देखिए तो दो कलाकारों के समु समुदाय की पहचान नीचे दिए गए सूची में करना है, तो विंसेंट वान गॉग और पाल गोंगवा गोंगा है, तो इकतालीस का सी ऑप्शन सही है। बयालीस देखिए रॉक गार्डन चंडीगढ़ का डिज़ाइन कौन किया था, तो नेक चंद ने किया था, अर्थात बी ऑप्शन सही है। तिरालीस क्वेश्चन, एक आकृति के किनारों को कहा जा सकता है, तो बाह्य रेखा कहा जा सकता है, ठीक है। और चौवालीस क्वेश्चन देखिए तो तराशे गए चमकीले पत्थरों के औजार कहाँ प्रयोग किए गए हैं, तो नौ प्रभाववाद में प्रयोग किए गए हैं तराशे गए चमकीले पत्थरों को औजार, तो अर्थात सी ऑप्शन सही है चौवालीस का। और पैंतालीस है संस्कृत मूल पाठ से शुरू होने वाले रस सिद्धांत का विकास रिक्त स्थान है, उसके बाद हुआ तो नाट्य शास्त्र से हुआ, अर्थात पैंतालीस का ए ऑप्शन सही है। छियालीस देखिए तो ययाति चित्र श्रृंखला किसकी रचना है, ए रामचंद्रन की रचना है ययाति श्रृंखला, अर्थात छियालीस का ए ऑप्शन सही है। और सैंतालीस सबसे पुरानी ज्ञान कलाकृति है, तो भीमबेटका पेट्रोलिप्स है, ठीक है, सैंतालीस का ए ऑप्शन सही है। अड़तालीस देखिए अठारहवीं शताब्दी कला आंदोलन की पहचान आमतौर पर ऐतिहासिक रूप से सही हालत और परिधानों का उपयोग करके शास्त्रीय घन घटनाओं घटनाओं होना चाहिए, पात्रों और विषयों के दृश्य दृढ़ चित्रण में दृढ़ संरचनात्मक तकनीकी पर जोर देती है। तो ये नवशास्त्रीय कला अर्थात 48 का सी ऑप्शन सही है। और उनचास का देखें तो नीचे दी गई सूची में से अति यथार्थवादी और नारीवादी मैक्सिकन महिला कलाकार की पहचान करें तो वो फ्रिंदा कहलो हैं। डी ऑप्शन सही है उनचास का। पचास नंबर क्वेश्चन देखिए, किस कला पत्रिका का संबंध उत्तर प्रदेश से है? तो कला दीर्घा से संबंध है। तो दोस्तों पचास क्वेश्चन अगर आपको आ, मुझे थोड़ा सा कंफर्म मैं नहीं हूँ इसलिए, लेकिन मेरे हिसाब से कला दीर्घा है, ठीक है। तो आपके हिसाब से जो हो तो कमेंट्स में लिख सकते हैं। पचास क्वेश्चन को लिखा है कि किस कला पत्रिका का संबंध उत्तर प्रदेश से है, ठीक है। और इक्यावन क्वेश्चन देखिए, the secret life of Salvador Dali का लेखक कौन है? तो सल्वाडोर डाली ही है, अर्थात इक्यावन का डी ऑप्शन सही है। बावन क्वेश्चन देखिए, लोक चित्रकला भारत के किस हिस्से में विकसित हुई थी? तो पूर्वी क्षेत्र में विकसित हुई थी लोक चित्रकला। और पोप जूलियस द्वितीय के मकबरे के लिए माइकल एंजेलो का आ, मोसिस किस माध्यम में बना है? तो संगमरमर माध्यम में बना है। तिरपन का डी ऑप्शन सही है। चौवन देखिए, संस्कृत नाट्य शास्त्र पर सबसे पुरानी किताब के लेखक का नाम बताइए। तो भरत मुनि है, बी ऑप्शन सही है चौवन का। और फिफ्टी फाइव क्वेश्चन देखिए तो उत्तर प्रदेश से संबंधित कलाकार हैं मुकुल पवार हैं, सी ऑप्शन सही है पचपन का। और छप्पन देखें तो अति यथार्थवादी के दर्शन पर सबसे रचनात्मक बौद्धिक प्रभाव डालने वाले सिद्धांत किसके थे? तो सिगमंड फ्रायड के थे, अर्थात छप्पन का ये ऑप्शन सही है। सत्तावन देखिए, किसी वस्तु के स्पर्श से हुआ अनुभव क्या कहलाता है? तो पोत कहलाता है, डी ऑप्शन सही है सत्तावन का। अट्ठावन देखें तो चौर पंचशिखा बिल्हण द्वारा लिखा गया है, बी ऑप्शन सही है। और उनसठ देखिए तो उस देश को पहचानिए जहाँ से अभिव्यक्तिवाद का एक कलात्मक आंदोलन के रूप में उद्गमित हुआ था, तो वो जर्मनी में हुआ था, अर्थात उनसठ का डी ऑप्शन सही है। और साठ क्वेश्चन देखिए तो सिस्टीन चैपल छोटा गिरजाघर छत की रंग लेप करने के लिए इस्तेमाल किया जाने वाला प्रमुख माध्यम पूछा है, तो फ्रेस्को माध्यम, डी ऑप्शन सही है। इकसठ क्वेश्चन देखिए, नवशास्त्रीय चित्रकला समूह ने ऐतिहासिक सटीकता के लिए बहुत महत्व दिया, तो ये सी ऑप्शन सही है, ग्रीक शैली को महत्व दिया इकसठ का। बासठ क्वेश्चन देखिए, प्रसिद्ध अति यथार्थवादी कलाकार मैक्स अर्नस्ट का जन्म किस देश में हुआ था? तो जर्मनी में हुआ था। और तिरसठ क्वेश्चन, देवी प्रसाद राय चौधरी थे तो मूर्तिकार थे, ये ऑप्शन सही है। चौंसठ का देखिए, सभी नाटकीय रचनाओं के लिए संस्कृत में सामान्य शब्द है तो प्रकरण है। प्रकरण सभी नाटकीय संरचनाओं के लिए संस्कृत में सामान्य शब्द है, ये है, ठीक है, खाली स्थान पे प्रकरण रखा जाएगा। पैंसठ क्वेश्चन है, मंसूर और मनोहर किस किस मशहूर दरबारी चित्रकार थे? तो जहांगीर के मशहूर दरबारी चित्रकार थे। और छाछठ क्वेश्चन है, नीचे दिए गए उत्तर में से सबसे प्रसिद्ध जर्मन अभिव्यंजनावादियों में से एक की पहचान करें तो मैक्स बेकमैन हैं, जो कि जर्मन अभिव्यंजनावादी कलाकार हैं। और सिक्सटी सेवन देखें तो विख्यात नवशास्त्रीय चित्रकला ओथ ऑफ the होरट्टी सत्रह सौ चौरासी को द्वारा रिक्त स्थान है, उसके बाद बनाया गया तो जैक्स लुइस डेविड के द्वारा बनाया गया, अर्थात सिक्सटी सेवन का डी ऑप्शन सही है। और सिक्सटी एट देखिए तो मध्यकालीन भारत की किस सम्राट के शासनकाल के दौरान चित्रकला अपने चरम सीमा पर पहुंच गई थी? जहांगीर के समय अपने चरम सीमा पहुंच गई थी। अड़सठ का सी ऑप्शन सही है। उनहत्तर देखिए, अति यथार्थवादी कलाकार का नाम बताइए जो पक्षियों के प्रति आसक्त था और उसके पास आल्टर ईगो नामक पक्षी था, तो मैक्स अर्नस्ट हैं, ठीक है, ये ऑप्शन सही है। सत्तर क्वेश्चन देखें, बादामी गुफा किस राज्य में है? तो कर्नाटक राज्य में है, डी ऑप्शन सही है। इकहत्तर देखिए, शेखर सेन क्या है? तो नाटककार हैं, ये ऑप्शन सही है। बहत्तर क्वेश्चन है, छापा कलाकार को पहचानिए, तो दीपक बनर्जी, यह ये ऑप्शन सही है। तिहत्तर क्वेश्चन देखिए, बांस चित्र शैली से संबंधित राजेंद्र प्रसाद हैं, डी ऑप्शन सही है। कौन सा बौद्ध मूल ग्रंथ कई शाही इमारतों चित्रित आकृतियों के अस्तित्व का वर्णन करता है? तो विनय पिटक है, ए ऑप्शन सही है। पचहत्तर का है, पुनर् प्रसिद्ध पुनर्जागरण कलाकार की पहचान करो जिसने एक बार अपने प्रशिक्षु अस्कनियो डोविडी डोडिवी को कोविडी को बताया है, मैं कितना भी अमीर हो जाऊं मैं हमेशा एक गरीब व्यक्ति की तरह रहा हूं, तो ये माइकल एंजेलो ने कहा था। पचहत्तर का डी ऑप्शन सही है। छिहत्तर देखें तो वास्तु जिसे स्थान कहते हैं, नेता नायक जिसे कहते हैं और रस भावनाएं जिसे कहते हैं कि आवश्यक घटक घटके हैं तो अभिनय के घटक हैं, ठीक है। छिहत्तर का सी ऑप्शन सही है। और सतहत्तर मुख्य नवशास्त्रीय आंदोलन अठारह की शताब्दी के अठारहवीं शताब्दी की खाली स्थान है, उसके बाद लिखा है कि साथ हुआ और उन्नीसवीं शताब्दी की शुरुआत होने तक जारी रहा, तो ज्ञान का युग, इसमें ए ऑप्शन सही है। अठहत्तर देखिए, बाघ गुफाएं कहाँ स्थित है? मध्य प्रदेश में स्थित है, ए ऑप्शन सही है। और सेवेंटी नाइन देखें, अभिव्यक्तिवाद की विशेषता को दुनिया के सामने पेश करता करना है तो वो भावात्मक प्रभाव के लिए अभिव्यक्त परक दुनिया को कल्पना में बदलना, ये बी ऑप्शन सही है, ठीक है। और अस्सी क्वेश्चन देखिए, किस अवधि की पेंटिंग चित्रकला में पहली बार फूल पत्तियों और पौधों को चित्रित किया गया था? तो मुगल सल्तनत में किया गया था। अस्सी का ए ऑप्शन सही है। इक्यासी देखिए, विख्यात कलाकार गुस्ताव कुर्बे किस कलात्मक आंदोलन से संबंधित है? तो यथार्थवाद से संबंधित है। इक्यासी का सी ऑप्शन सही है। बयासी देखें, उस कलाकार का नाम दे जो अवंत गार्डे फ्रांसीसी चित्रकला, मूर्तिकला, मिश्रित माध्यम के कलाकार के तौर पर महत्वपूर्ण व्यक्ति माने जाते थे और जिनको वास्तुकला का जनक माना जाता है, तो मार्सेल घुंसा है, अर्थात बयासी का डी ऑप्शन सही है। तिरासी देखिए, सावरी वास चित्र किस कलाकार का है? तो बद्रीनाथ आर्य का है। तिरासी का ए ऑप्शन सही है। चौरासी देखिए, एक सांस्कृतिक कलाकार कलात्मक और वास्तुशिल्पात्मक अर्थ में नवशास्त्रीवाद खालिस्तान है के बाद लिखा है कि खिलाफ प्रतिक्रिया के रूप में वृद्धि हुई, जिसे ऊपर शीर्ष पर और उथले तौर पर देखा गया था, तो रोकोको है, ठीक है, रोकोको वाद है। चौरासी का सी ऑप्शन सही है। पचासी देखिए, भारत कला भवन के संस्थापक रायकृष्ण दास हैं, बी ऑप्शन सही है। The scream शीर्षक वाली प्रसिद्ध अभिव्यक्तिवादी चित्रकला में से एक को क्या माना जाता है, चित्रित किया गया है, तो एडवर्ड मंच द्वारा चित्रित किया गया है, ठीक है। तो छियासी का ए ऑप्शन सही है। सत्तासी देखिए, एलिफेंटा गुफा महाराष्ट्र को लगभग सदी उसका पूछा है, सदी में बनाया गया, किस सदी में बनाया गया, तो आठवीं से ग्यारहवीं सदी में बनाया गया, सी ऑप्शन सही है। और 88 क्वेश्चन देखें तो कलाकार को पहचानने जिसने न्यूड डेसेडिग स्टेयर केस 1912 की चित्रकारी की थी, तो मार्सेल घुंसा है, डी ऑप्शन सही है। अट्ठासी का डी ऑप्शन सही है। और 89 इटली के पुनर्जागरण कलाकार वास्तुकार का नाम दे जिसने परिप्रेक्ष्य तकनीकी तैयार की थी, तो पाओलो उकेलो हैं, बी ऑप्शन सही है 89 का। और 19 का देखें तो निम्नलिखित कथनों पर विचार करें, तो इसमें विचार करना है तो मेरे हिसाब से ये हम इसमें दिया है ये कथन हमजा नामा मुगल स्कूल की पहली कृति है, सही है। तूती नामा हमजा नामा की तुलना में अधिक विकसित और परिष्कृत है, तो इसके बारे में मैं थोड़ा कंफ्यूज हूँ, लेकिन मेरे हिसाब से केवल एक ही सही है, तो इसमें ए ऑप्शन सही होगा नब्बे का। और इक्यानवे देखिए तो अवतार सिंह पवार थे, तो मूर्तिकार थे, बी ऑप्शन सही है। बानवे क्वेश्चन, अभिव्यंजनादि कला आंदोलन कब हुआ था, तो 1900 की शुरुआत में हुआ था, डी ऑप्शन सही है बानवे का। तिरानवे देखिए, सबसे प्रसिद्ध जर्मन अभिव्यंजनावादी थे, तो Max McMahon, Otto Dix, Lyonel Feininger, George Grosz, ये ए ऑप्शन सही है तिरानवे का। चौरानवे देखिए, हेनरी मातिस एक आ, कौन सा वादी कलाकार है, तो भाववादी कलाकार हैं हेनरी मातिस, डी ऑप्शन सही है चौरानवे का। पंचानवे देखें, अभिव्यक्तिवादी कलाकारों ने भौतिक वास्तुकला वास्तु वास्तविकता के बजाय खाली स्थान है का अर्थ व्यक्त करने की मांग की, तो भावात्मक अनुभव व्यक्त करने का का अर्थ व्यक्त करने का मांग की, पंचानवे का सी ऑप्शन सही है। छियानवे देखें, डॉक्टर राधा कमल मुखर्जी अध्यक्ष थे तो राज्य ललित कला अकादमी उत्तर प्रदेश के अध्यक्ष थे। डी ऑप्शन सही है छियानवे का। अजंता की चित्रकला किस काल से संबंधित है? तो सातवाहन और गुप्त काल से संबंधित है। सत्तानवे के ये ऑप्शन सही है। अट्ठानवे देखिए, एक डच कलाकार ड्राफ्टमैन एंड प्रिंट मेकर की प्रसिद्ध कृति तीन गायक जिसे चित्रित किया है तो किसने चित्रित किया है? तो रेम्ब्रा ने चित्रित किया है, अर्थात अट्ठानवे सी ऑप्शन सही है। निन्यानवे अकादमिक शैली का चित्रकार कौन था? तो सुखबीर सिंघल थे, अर्थात निन्यानवे का बी ऑप्शन सही है। और सौवां क्वेश्चन है, एडवर्ड मंच ने चार संस्करणों में किस प्रसिद्ध चित्रकला को चित्रित किया था? तो the scream B option सही है सौ का। और 101 का पियरो डेला फ्रांसिस्का एक स्थान है का एक इटली का चित्रकार था, तो वो प्रारंभिक पुनर्जागरण का इटली का चित्रकार था। 101 का बी ऑप्शन सही है। 102 क्वेश्चन देखिए तो प्रसिद्ध अति यथार्थवादी कलाकारों में से एक का नाम बताइए जिन्होंने अलौकिकता का कला की स्थापना की थी। तो डी चिरिको ने अलौकिकता कला की स्थापना की थी। 102 का सी ऑप्शन सही है। 103 देखिए, बूंदी चित्रकला के बारे में सही कथन का चयन करें तो प्राकृतिक परिकृष्ट परिदृष्ट प्राकृतिक परिदृष्टि डी ऑप्शन सही 103 का। 104 देखिए, अलेक्जेंडर काल्डर सबसे महत्वपूर्ण आधुनिक कला आंदोलन के एक संस्थापक सदस्य थे, उस कला आंदोलन की पहचान करें तो कैनेटिक कला है, बी ऑप्शन सही। 104 के 105 देखें, the blue right the blue rider समूह के संस्थापक सदस्य में से एक का नाम दे तो वो है फ्रांज मार्क, सी ऑप्शन सही है 105 का। 106 का विभाजन के सामंजस्य बनाने के लिए क्या आवश्यक है? तो ये सभी आवश्यक है, अर्थात अनावश्यक तत्वों से बचना, उचित बनावट का उपयोग करना, रंगों और स्वरों का भिन्नता, ये तीनों चीज़ आवश्यकता है, इसलिए ये सभी डी ऑप्शन सही। 106 का। 107 देखिए, अभिव्यक्तिवादी कला की विशिष्ट विशेषता क्या थी? तो कला जो वास्तविकता के बजाय भावना व्यक्त करती थी, ए ऑप्शन सही 107 का। 108 में देखिए, डॉक्टर ज्योतिष जोशी संपादक थे, तो वो समकालीन कला पत्रिका के संपादक थे, ठीक है। और ललित कला अकादमी के ये समकालीन कला के संस्थापक थे, तो दिल्ली का सचिव भी इन्हें बनाया गया था। और देखें ये एक सौ एक सौ नौ क्वेश्चन पे आते हैं, ये थोड़ा सा आगे चला गया है। एक सौ नौ क्वेश्चन देखिए, तो कंपनी शैली के चित्रों में किस प्रकार के विषय विशेष तौर पर चित्रित हैं? तो जनमानस चित्रण विशेष आमतौर पर है, तो अर्थात 109 का बी ऑप्शन सही। 110 देखिए, किस किसने अति यथार्थवादी घोषणा पत्र लिखा था? तो आंद्रे ब्रेटन ने अति यथार्थवादी घोषणा पत्र लिखा था। 110 का ए ऑप्शन सही। 111 का लियोनार्डो दा विंची एक सच्चे प्रतिभाशाली थे जिन्होंने इस दुनिया को आ, उनका जन्म पूछा, सम्मानित किया, मतलब कब तक उनका कलाकृति चली, तो चौदह सौ बावन से पंद्रह सौ उन्नीस तक ये थे, तो वही यहाँ पे लिखा जाएगा, अर्थात ये ऑप्शन सही है 111 का। 112 देखें, पियरो डेला फ्रांसिस्का का सैन फ्रांसिस्को गिरजाघर में किया गया सबसे महत्वपूर्ण कार्य the history of the true cross एक है, तो ये फ्रेस्को माध्यम से है और ये पियरो बेल बेल डेला के द्वारा चित्रित किया गया था, ठीक है, पियरो डेला। और एक सौ तेरह, एक सौ तेरह का गुस्ताव कुर्बे का जन्म कहाँ हुआ था? तो फ्रांस में हुआ था, डी ऑप्शन सही है। 114 देखें, जर्मन पत्रिका द स्टॉर्म में किस ऑस्ट्रियान कलाकार ने अभिव्यक्तिवादी कला प्रदर्शन की थी? तो एडवर्ड मंच है, सी ऑप्शन सही। 114 का। 115 देखिए तो स्टैचू ऑफ यूनिटी किसके द्वारा डिजाइन की गई? राम सुतार द्वारा। 115 का बी ऑप्शन सही है। 116 यह एक अत्यधिक लागत वाली अमूर्त सांकेतिक चित्रकारी है जिसमें चित्रकारी के दौरान एक चित्र फलक पर गतिपूर्वक छिड़काव करके फैलाकर या बूंद बूंद कर टपका कर एक की जाने वाली आवेशपूर्ण शैली है जिसे खास कार्यस्थ के सामने की ओर रेखा रखा जाता है। उसे शैली को पहचानिए, उस शैली कौन सी शैली है, तो ये एक्शन चित्रकला पेंटिंग है, अर्थात 116 का डी ऑप्शन सही है। 117 देखिए, सरलता परम कृत्रिमता है, यह प्रसिद्ध उदाहरण एक प्रसिद्ध इटली के पुनर्जागरण कलाकार ने दिया था, तो लियोनार्डो दा विंची ने दिया था। 117 का डी ऑप्शन सही। 118 देखिए, निहाल चंद किस शैली के चित्रकार थे? तो किशनगढ़ शैली के चित्रकार थे निहाल चंद। 119 देखिए, किसने मसीह का ध्वज शायद 1455 से 1460 ये ब्रिटेन में है, तो वाले प्रसिद्ध काम को चित्रित किया है, जो एक चित्रकला है जिसे एक रहस्यमय छोटी पेंटिंग के रूप में भी जाना जाता है, तो पियरो डेला फ्रांसिस्का का है। 119 का डी ऑप्शन सही है। 120 देखिए, चित्तनाथ मजुमदार किस स्कूल के कलाकार थे? तो बंगाल स्कूल के कलाकार थे चित्तनाथ मजुमदार, ठीक है, क्योंकि ये जो थे ये आम, इसमें कोई कोई कुछ दूसरा बताता, लेकिन बंगाल स्कूल के कलाकार इस प्रकार से थे क्योंकि ये अवनींद्रनाथ के शिष्य थे, ठीक है। तो 120 का सी ऑप्शन सही। 121 देखें तो किस कलाकार ने द लार्ज रेड.
हॉर्सेस को चित्रित किया था और ब्लू राइडर समूह का संस्थापक सदस्य था। तो मैक्स, ये फ्रांज मार्क्स थे, अर्थात 121 का ए ऑप्शन सही है। 122 देखें तो रिक्त स्थान है, उसके बाद लिखा है एक दार्शनिक आंदोलन के रूप में शुरू हुआ जिसने कहा कि दुनिया में सच्चाई खोजने का तरीका तार्किक विचारों की अपेक्षा अवचेतन मन और सपनों के माध्यम से था। तो अति यथार्थवाद, डी ऑप्शन सही 122 का। 123 देखिए, कृपाल सिंह शेखावत संबंधित हैं तो ब्लू पाटरी से संबंधित है, 123 का सी ऑप्शन सही है। 124 देखिए, एक्शन पेंटिंग के सबसे महत्वपूर्ण कलाकारों में से एक की पहचान करें तो जैक्सन पोलाक हैं, ठीक है, जैक्सन पोलाक 124 का डी ऑप्शन सही है। और 125 समकालीन कला आंदोलन का एक आधुनिक रूप जो विचार को प्राथमिकता देता है, दृश्य माध्यमों द्वारा प्रस्तुत किया गया है जो स्वयं विचार के लिए माध्यमिक है। 125 क्वेश्चन है तो इसका बी ऑप्शन सही है, संकलात्मक, संकल्पनात्मक कला, ठीक है, बी ऑप्शन सही 125। दोस्तों ये एग्जाम सीरीज का डी सीरीज था, डी सीरीज से ये पूरा क्वेश्चन बना है 125 क्वेश्चन। और इसका आंसर जो भी आपको डाउट लगे तो उसको आप कमेंट्स में अगर कंफर्म हो तभी इसको कमेंट में लिख सकते हैं, अगर नहीं कम कंफर्म है तो इस पर आप ही रहिए, क्योंकि इसी पे जो भी क्वेश्चन बनना है इसमें एक दो क्वेश्चन इधर उधर हो सकता है। और जो भी आयोग द्वारा आंसर की जारी होगा उससे आप मिला लेंगे और मेरा भी मिला के देखेंगे तो एक दो क्वेश्चन इधर उधर हो सकता है। और आप अपनी तैयारी पे लगे रहिए, सामने टीजीटी का एग्ज़ाम है। और अभी तक वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका। और पहली बार देख रहे हैं सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं। अच्छा लगा हो तो लाइक करके शेयर जरूर करें अपने दोस्तों तक। Thank you दोस्तों।